आज मैं आपके सामने लेकर आ रहे हूँ टापिक GST की एकाउंटिंग एंट्रीज का अकाउंटिंग एंट्रीज फॉर इंट्रास्टेट सेल एंट परचेस इससे हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी एंट्रीज का सिरीज मैं हूँ सिये पुझा गुफ्ता मेरे चैनल का नाम है अगर आपनी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे है रेट कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक कर ले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए सब्सक्राइब बटन के साइट में ही है बाल का आइकन बाल आइकन पर क्लिक क goods from ABC limited rupees 1 lakh within state and GST rate is 18% GST के rate को रखा है मैंने common 18% जिसमें CGST 9% and SGST 9% रहेगा तो purchase account हो जाएगा हमारा यहां पर debit 1 lakh से input CGST 9% debit 9000 input SGST 9% debit 9000 to ABC limited 1 lakh 18,000 तो यह होगी पच्चेस की एंट्री अब बात कर लेते हैं सेल के लिए सेकेंड एंट्री है सेल की सेल गुड्स तो XYZ limited rupees 1 lakh 50,000 and GST rate is 18% XYZ limited account debit 1 lakh 77,000 to sale account 1 lakh 50,000 to output CGST 9% account 13,500 to input SGST 9% account 13,500 तो यह होगी सेल पर्चेस की अब एक आपको बता देते हैं एंट्री assets related आगर आपने को asset purchase की है थर्ड एंट्री है machinery purchase rupees 10,000 and GST rate is 18% इसकेस में हमारी entry क्या रहेगी हमारा machinery account हो जाएगा debit 10,000 से machinery account debit 10,000 input CGST 9% 900 input SGST at the rate 9% debit 900 to be limited 11,800 तो यह हो गई asset की entry अब एक basic आपको एक example में expense का दे रहे हूँ अगर आपने कोई expense किया है तो उस case में expense incurred on repair rupees 5000 and GST rate is 18% इस case में हमारी entry क्या रहे है कि expense के case में हमारा expense हो जाएगा debit तो repair account debit 5000, input CGST 9% debit 450, input SGST 9% debit 450 to C limited 5,900 तो यह हमने आपको basic example दिया है अपने entries का अब इसके base पर output और input tax कैसे निकलेगा वो में आपको बता रहे हूँ calculation of output and input GST table के थूँ आपको मैं पूरा समझा रहे हुए आपड particulars output and input रहेंगे क्या निकालना है हमें CGST and SGST बात कर लेते हैं output GST की पहले आपने entry number 2 में देखा था sale की entry थी उस पे मुझे GST पे करना था उसका output था मेरा 3500 CGST and 3500 SGST तो total output GST यहां मेरा होगा CGST 13500 SGST 13500 जो मुझे pick करना है अब बात करते हैं input GST की मुझे input कौन सा मिलेगा entry number 1 में मैंने की थी purchase उसका input मेरे पास हो जाएगा अवलेबल 9000 CGST and 9000 SGST entry number 3 में हमने की थी बात asset purchase करने की जिसका input था CGST 900 SGST 900 entry number 4 में हमने बात की थी repair की expense की जिसका CGST 450 था और SGST भी 450 था तो total मेरे पास total input GST कितना अवलेबल हो गया है है यहाँ पर CGST 10350 SGST 10350 तो अब मैं बता देती हूँ आपको हमारी final liability GST की कितनी निकलेगी calculation of net output input GST यह भी table हमने बना ली है output और input के लिए particulars आ जाएंगे मेरे CGST मुझे निकालना है और SGST मुझे निकालना है अलग-अलग category में pay करने के लिए total output GST मेरा कितना आया था अभी मैंने आपको समझाया CGST 13500 SGST 13500 आप देख लेते हैं total मेरे पास input कितना अवलेबल था वो हो जाएगा less मेरी output में से जो था मेरे पास CGST 10350 SGST 10350 तो finally अब मुझे कितना net GST pay करना होगा total net output GST मेरा रहेगा CGST मेरा आ जाएगा 3150 और SGST मेरा आ जाएगा 3150 तो इस तना से आपको अपना calculate करना है final output tax liability जो आपको government को pay करना है अब मैं entry आपको समझा देती हूँ आपकी tax liability की final tax entry क्या रहेगी आपकी books में उसकी बात कर लेते हैं आप output CGST 9% एकाउंट डाबिट 13500 output SGST 9% एकाउंट डाबिट 13500 to input CGST 9% एकाउंट 10350 to input SGST 9% एकाउंट 10350 balance जो होगा electronic cash ledger के through pick करना होगा तो electronic cash ledger में 3150 खड़ा हो जाएगा मेरा आप क्या करेंगे जब हम electronic cash ledger से bank के through payment करेंगे तो entry हो जाएगी electronic cash ledger account debit कितने amount से होगी 3150 मुझे पेग करना है और मेरा bank हो जाएगा credit to bank account 3150 तो ये था अभी मैंने पहले आपको basic accounting entries के बारे में समझाया इसमें यहाँ पर हमने की है start series accounting entries की तो अभी इसके पात मेरी series में आने वाली है बहुत सारी videos entries से related तो make sure आपने मेरे channel को subscribe कर ले हूँ सबी videos को देखने के लिए कोई भी आपके mind में है entry आपको पूछनी है किसी चीज की comment करके बता दे वो मेरी अगली video में आपके लिए add हो जाएगा and मेरी channel को subscribe जरूर कर ले और मेरी videos को like करना मत भूलेगा